Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी कोई अच्छे होंगे। हम लोग पढ़ रहे थे क्लास नाइन की सप्लीमेंट्री रीडर बुक मोमेंट्स का chapter number three, Iswaran the storyteller, and this is the third part of the same story. उसी स्टोरी का ये तीसरा part, Iswaran the storyteller. First part में हमने देखा किस प्रकार से उसमें इंट्रोडक्शन, थोड़ा-थोड़ा बैकग्राउंड वगैरह दिया गया था स्टोरी से रिलेटेड कि Iswaran कैसा शख्स है और महेंद्र जो है वो कैसा शख्स है, क्या करते हैं, दोनों की खा-, खूबियाँ क्या-क्या हैं, कुछ इस प्रकार से। सेकंड पार्ट में हमने देखा था कि किस प्रकार से Iswaran जो है वो कहानी गढ़ने में, कहने में माहिर था और उसने एक जो है, अ, डरावना एलिफेंट का, हाथी का किस्सा सुनाया और कैसे उसने एक स्टिक के सहारे उस हाथी को, अ, नाखून पर मारकर, पैर के तीसरे नाखून पर मारकर हाथी को कंट्रोल कर लिया था। और उसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग फिर, अ, चर्चा करने वाले थे घोस्ट से रिलेटेड, ठीक है। तो ये आज हम लोग करने जा रहे हैं थर्ड पार्ट, ओके। ये पैराग्राफ यहाँ तक हमने supernatural तक कर लिया था, लेकिन एक बार फिर से, ताकि, अ, मैंने मान लीजिए आप लोग भूल गए हों, कुछ याद नहीं रहा हो, तो उससे सहायता मिलेगी आप लोगों को चैप्टर को पकड़ने में, ओके। क्या बोल रहा था प्रीवियस पैराग्राफ में? That night Mahendra enjoyed the most delicious dinner. उस रात जो है महेंद्रा ने बहुत ही डिलीशियस, डिलीशियस माने स्वादिष्ट भोजन, व्यंजन का मज़ा उठाया। And complimented Iswaran, complimented means प्रशंसा करना, और ईश्वर की प्रशंसा की कि आप बहुत अच्छा खाना बनाए, थैंक यू ऐसा करके। ऑन हिज कुलिनरी स्किल्स, कि वो पाक कला में कितना माहिर है, बहुत अच्छा खाना बनाता है ऐसे करके। ही सीम्ड वेरी प्लीज्ड, वो बड़ा खुश हुआ। But unexpectedly launched into a most garish account, और मतलब न चाहते हुए भी, जैसा उसने उम्मीद नहीं किया था जनरली कि आप खाना वाना खाया आदमी तो आप, अ, प्रेम से सोएगा, लेकिन उसने ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किया था, ठीक है। अनएक्सपेक्टेडली बोल रहा है वो एक मोस्ट गैरिश अकाउंट, यानी कि विस्तृत वर्णन शुरू कर देता है। क्या चीज़ का विस्तृत वर्णन शुरू कर देता है? इन्वॉल्विंग द supernatural, यानी काल्पनिक कहानी, दैट मीन्स जो परालौकिक हो, इस लोक से रिलेटेड ना हो, यानी कुछ जादू शक्तियों से रिलेटेड, भूत प्रेत इस तरह की कहानियाँ, कहानियों से रिलेटेड वो शुरू कर देता है। क्या बोलता है अब यहाँ से हमें देखना है, ठीक है। ये यहाँ तक supernatural तक हम लोग प्रीवियस क्लास में ही कर चुके थे, यहाँ से हम लोगों का आज का चैप्टर, अ, पार्ट शुरू हो रहा है, थर्ड पार्ट। क्या बोलता है Iswaran? You know sir, this entire factory area we are occupying was once a burial ground. इसी प्रकार से आप लोग जान रहे हैं कि Iswaran जो कहानी सुनाता था वो कितना मतलब उत्तेजना पैदा करता था, माने न चाहते हुए भी यदि भूत की कहानी है तो आपको डर लग जाएगा, कुछ इस प्रकार से। तो वही वो बोलता है, You know sir, आप जानते हैं, दिस एंटायर फैक्ट्री एरिया, ये पूरा जो फैक्ट्री का एरिया है जहां हम लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, वी आर ऑक्यूपाइंग, यानी हम लोगों ने जो ये एरिया घेर के रखा है, ऑक्यूपाइंग माने क्या, धारण करना, घेरा लगाना, हमारे अधिकार क्षेत्र में आना। तो ये जो हमारे अधिकार क्षेत्र में ये जो पूरा फैक्ट्री का घेरा है, जितना दूर हम लोग का फैक्ट्री है, was once a burial ground, ये जो है किसी समय में यानी एक बार जो है बरियल ग्राउंड था। बरियल ग्राउंड मीन्स होता है, बरियल माने होता है दफन करना, ठीक है, दफनाना। तो ग्राउंड माने तो मैदान होता है, दैट मीन्स क्या, कब्रिस्तान, ठीक है। एक समय जानते हैं सर, ये जो हम लोग का पूरा फैक्ट्री का एरिया है पूरा कब्रिस्तान था, ऐसा करके वो और फिर शुरू करता है, ही स्टार्टेड, और उसने अपनी कहानी शुरू कर दी। Mahendra was jerked out of the pleasant reverie. अब महेंद्र जो था वो क्या करता है, जर्क्ड आउट बोल रहा है, ठीक है। जर्क्ड आउट मीन्स माने क्या बोले, झटका खा के उठ जाना, जर्क जर्क लग, लग गया नहीं बोलते हैं जर्क आउट, तो वैसे झटका खा के उठ जाता है। The pleasant reverie he had drifted, ठीक है। और एक होता है ना आफ्टर द सेटिस्फाइंग मील, आदमी क्या करता है कि यदि वो बढ़िया से खाना खाया है, स्वादिष्ट व्यंजन का मज़ा लिया है, तो देखिएगा उसके बाद आदमी को सोने का मन करता है, ठीक है। तो वही महेंद्र संतोषप्रद खाने के बाद, ठीक है, सेटिस्फाइंग मील, सेटिस्फाई माने होता है संतोष, ठीक है, संतोषप्रद। तो संतोषप्रद खाने के बाद किसी को भी है कि थोड़ा वो अच्छा नींद ले, ठीक है। तो उसको झपकी आ रही थी, उस झपकी से क्या होता है, अचानक झटके से, ठीक है, जर्क, तो अब अचानक झट झटके से जग जाता है। जैसे उसने बताया कि ये जो फैक्ट्री था वो किसी समय मुर्दा घर था, मतलब कब्रिस्तान था, ऐसा करके। I knew on the first day itself, ठीक है। फिर वो बता रहा है कि मैं तो पहले दिन ही जान गया था, बोल रहा है। कैसे जान गया था? When I saw a human skull, जब मैंने एक मनुष्य का कंकाल, ठीक है, इस स्कल माने होता है कंकाल, ठीक है, खोपड़ी, ठीक है, मनुष्य की खोपड़ी, लाइंग ऑन द पाथ, जब मैं रास्ते में कहीं आ रहा था या कहीं से जा रहा था तो मैंने रास्ते में ही मनुष्य का खोपड़ी वहाँ पड़े हुए देखा, ठीक है। Even now I come across a number of skulls, और यहाँ तक कि इवन नाउ यानी अभी भी जो है मैं कई सारे इस प्रकार के स्कल्स यानी मानव कंकाल, खोपड़ी या हड्डी वगैरह ये सब मुझे दिखते रहते हैं, इधर उधर जाते हैं तो मिलते रहते हैं, ऐसा करके Iswaran बताता है। अब जाहिर सी बात है कोई इस प्रकार से बोलेगा तो ऑटोमेटिक है कि आपके आ, मतलब क्या बोलें, रोए खड़े हो जाएंगे डर के मारे कि बाप रे हम जिस जगह पर काम कर रहे हैं यहाँ पर कब्रिस्तान हुआ करता था, ठीक है। भले मॉडर्न साइंस है, आदमी भूत प्रेत पिशाच वगैरह को नहीं मानता है, लेकिन फिर भी दिल के किसी न किसी कोने में जो है वो ये एक धारणा बनी हुई है कि माने अंधेरा में कुछ थोड़ा डर लगता है, आभास लगता है, हो नहीं हो वो अलग चीज़ है, ठीक है। Come to the next page, ये देखिए यही है Iswaran, ये बता रहा है, ठीक है।
अभी बताया इसने कि हम कहीं भी इस तरह से जाते उते रहते हैं तो हम मनुष्य का स्कल जो है, खोपड़ी या हड्डी वगैरह, ये सब मुझे अक्सर देखने को मिल जाया करते हैं अभी भी, ठीक है। तो यही Iswaran है ना, देखिए शायद सब्जी उब्जी लाने गया था कि क्या, मार्केट से थैला में भर के ला रहा है, ठीक है। हाँ, he went on to narrate how he sometimes, उसके बाद वो शुरू माने और आगे बढ़ते जाता है। क्या बोलता है, sometimes saw ghosts at night, बोलता है कभी कभी वो भूतों को देखा है रात में, ठीक है, भूतों को रात में देखता है, कुछ कुछ काम से इधर उधर जाता है तो भूत मिल जाते हैं, देखते हैं, ऐसा करके वो बोलता है। फिर बोलता है I am not easily frightened, frightened means होता है डरना, मैं जो हूँ आसानी से नहीं डरता हूँ बोल रहा है, ठीक है, मैं आसानी से नहीं डरता हूँ। बाय these things sirs, इन सब चीज़ों से मतलब भूत प्रेत से मैं उतना आसानी से नहीं डरता हूँ। I am a brave fellow, brave माने होता है बहादुर, मैं एक बहादुर इंसान हूँ, ठीक है, मैं बहादुर आदमी हूँ, मैं नहीं डरता हूँ। But one horrible ghost of a woman, लेकिन एक डरावना भूत है, घोस्ट है, किसका, एक महिला का, वोमेन का, एक महिला का डरावना भूत है। Which appears off and on, जो कि अक्सर कभी-कभी मुझे देखने को मिल जाता है, एट मिड नाइट, आधी रात में, ड्यूरिंग द फुल मून, यानी पूरा चांद जब रहता है उस समय, ठीक है, <clears throat> पूरा चांद जब रहता है उस समय वो उस, अ, म-, महिला प्रेत को देखता है कभी-कभी, ऐसा करके बोलता है, ठीक है, मैंने दोनों चीज़ बोल रहा है। देखिए, it is an ugly creature, ये बहुत ही अगली, अगली माने बदसूरत, भद्दा, भूत सब तो सुंदर रहता नहीं है, ठीक है, क्रीम पाउडर थोड़ी लगाता है उन लोग, तो इस प्रकार से अगली क्रिएचर बहुत ही भद्दा रहता है, एकदम बहुत ही डरावना एकदम। With matted hair, matted hair means होता है उलझे हुए, देखोगे उन लोगों के बाल जो है, मैंने आपने देखा होगा कुछ कुछ मैंने शैम्पू वैम्पू नहीं करने की वजह से बाल में जट्ठा टाइप से लग जाता है, तो matted hair. And a shrivelled face, और सिकड़ा हुआ पूरा एकदम मुरझा मुड़ा मुड़ा एकदम चेहरा हुआ, उस टाइप का एकदम मुड़ा हुआ। Like a skeleton holding a foetus in its arm, और ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि बाहों में भ्रूण पकड़े हुए कोई कंकाल हो, ऐसा करके। तो इस प्रकार से वो बता रहा है। पहले तो देखिए वो दोनों चीज़ बोल रहा है, ठीक है, मैं I am not easily frightened बोला पहले तो, मैं आसानी से नहीं डरता हूँ, ठीक है, फिर अपने आप को बहादुर भी बोल रहा है, मैं बहादुर भी हूँ, लेकिन उस महिला का जो भूत है उसे देखकर बड़ा डर लगता है, ऐसा करके, जो बाल एकदम उलझे हुए हैं, ठीक है, हाथों में मान लो भ्रूण पकड़े हुए हैं, कुछ ऐसा करके, तो उसे बड़ा डर लगता है, ऐसा करके, मैंने दोनों चीज़ बोल रहा है। तो जाहिर सी बात है कि आप यदि सुन रहे हो कि बहादुर आदमी वो अपने आप को बहादुर बता रहा है, नहीं डरते हैं बता रहा है, और उसके बाद फिर बोल रहा है कि नहीं वो महिला वाला भूत से फिर डरते हैं बोल रहा है, तो जाहिर सी बात है अगला जो सुन रहा होगा उसका भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे डर के मारे।
वही हुआ ही। Mahendra shivered at the description, और ये जो वर्णन था इससे क्या हुआ, महेंद्र एकदम कांपने लगा। शिवर्ड, ठीक है, शिवर्ड मीन्स होता है कांपना, कांप गया। एंड इंटरप्टेड रैदर शार्पली, और जोर से चिल्लाया, ठीक है, जो होता है ना डर के मारे थोड़ा जोर से आदमी लोग बोलता है। यू आर क्रेजी, तुम पागल हो Iswaran, ठीक है। There are no such things as ghost और स्पिरिट, ऐसा भूत और आत्मा ऐसा कुछ चीज़ नहीं होता है, तुम पागल हो, ऐसा करके वो बोल रहा है। फिर बोलता है it is all a figment of your imagination. Imagination means होता है कल्पना, ये सारे फिगमेंट मीन्स उपज, ये तुम्हारी कल्पना की माने दिमाग की उपज है, ऐसा भूत प्रेत वगैरह कुछ नहीं होता है, तुम झूठ मूठ का ऐसे बोल रहे हो, डरा रहे हो, बोलता है। Get your digestive system examined, अपना पेट का माने पाचन तंत्र का डाइजेस्टिव, डाइजेस्टिव सिस्टम, बायो में पढ़ते होगे आप लोग, बायोलॉजी में पाचन तंत्र, तो अपना पाचन तंत्र का इलाज कराओ बोलता है, तुम्हारा पेट खराब हो गया है। And maybe your head as well, और अपना दिमाग का भी इलाज कराओ। यू आर टॉकिंग नॉनसेंस, तुम जो है एकदम नॉनसेंस बात कर रहे हो, पागल जैसा बात कर रहे हो, बेवकूफ़ी जैसा एकदम बेतुका बात कर रहे हो, बिना सिर पैर का बात कर रहे हो, ऐसा करके वो पूरा डांटता है क्योंकि उसको डर लग रहा था, ठीक है। He left the room and retired for the night. तो फिर वो महेंद्र जो है, he left the room and retired for the night, छोड़ दिया रूम, और माने रात्रि में होता है सोने वोने का टाइम हो गया, खाना वाना खा लिया है तो क्या, और इतना डांटा उसको। और एक्स, उसने ये एक्सपेक्ट किया, महेंद्र ने एक्सपेक्ट किया कि Iswaran, ठीक है, expecting Iswaran to sulk for a couple of days, यानी कुछ दिन तक वो सल्क मीन्स नाराज होना इस टाइप से, जैसे होता है ना, क्योंकि उसने डांट के बोला था ना कि कैसा पागल जैसा बात कर रहे हो, इलाज कराओ पेट का दिमाग का, तो उसको ख़राब लगा होगा ऐसा महेंद्र सोच रहा है। और माने दो चार दिन तक वो माने चुप रहेगा ऐसा करके। But the next morning he was surprise, लेकिन अगली सुबह जब वो उठा तो वो आश्चर्यचकित हो गया। क्या देखकर आश्चर्यचकित हो गया? To find the cook as cheerful and talkative as ever, कि Iswaran जो है वो पहले जैसा ही चेयरफुल है और टॉकेटिव भी है। चेयरफुल माने पहले ही जैसा हंस रहा है, मुस्कुरा रहा है और वैसे ही बातचीत कर रहा है, मतलब कुछ हुआ ही नहीं हो टाइप का, कुछ उस पर डांटने का असर ही नहीं पड़ा हो ऐसा करके, पागल उगल बोल दिया था ना, कुछ असर नहीं पड़ा। From that day on Mahendra from all his brave talk, और उस दिन से क्या हो रहा है, महेंद्र अपनी बहादुरी भरी बातें करने के बावजूद went to bed with a certain unease, थोड़ी सी बेचैनी से सोने जाता है बोलता है, ठीक है। अनईज मतलब अनकंफर्टेबल आप लोग बोल सकते हैं, मतलब एक होता है ना जैसे पहले दिमाग में कुछ नहीं था, दिमाग जब तक शांत नहीं रहेगा देखिएगा आप लोग नींद नहीं आएगी। और मान लीजिए कोई चीज़ के प्रति हमारे मन में कोई धारणा बैठी हुई रहती है, कुछ किसी चीज़ के प्रति हमारे मन में डर बना हुआ रहता है, तो आप लोग देखिएगा खासकर सोते समय जब हम लोग एकांत में होते हैं तो वो सारे, अ, बातें, वो सारी कल्पनाएँ हमारे दिमाग में फिर से उस समय लौट कर आती हैं। तो क्योंकि महेंद्र Iswaran ने जो कहानी सुनाई थी वो सब सुनकर, यहाँ इस पैराग्राफ में जो सुनाया था ये सब सुनकर वो पूरा एकदम हिल गया था, पूरा एकदम डर गया था ऐसा करके। तो रात में सोने समय कहीं ना कहीं उसको मैंने थोड़ा बहुत मैंने बेचैनी होता, आराम से नहीं सो पाता था, ठीक है। क्या करता था, every night he peered into the darkness, प्रत्येक रात को वह अपने बिस्तर के पास जो था, peeped in the darkness, peeped, peered into the dark, झांकना बोल सकते हो, ठीक है। वो कहाँ झांकता था, outside through the window next to his bed, यानी विंडो से बाहर झांकता था, आउटसाइड थ्रू द विंडो बाहर झांकता था अपने बेड के सामने, उसके बिस्तर के सामने कोई खिड़की वगैरह थी वहीं पर झांकता था। And trying to make sure, और यह निश्चित करता था, that there was no movement of dark shapes in the vicinity, कि no movement of dark shapes, dark shapes कहने का मतलब काली छाया, यानी वही भूत प्रेत, कि कहीं कोई भूत प्रेत वगैरह अंधेरा में कोई माने वहाँ घूम तो नहीं रहा है, घूम फिर नहीं रहा है, ऐसा करके वो आ, मतलब मन में उसका ऐसा आभास होता, ठीक है, ऐसा करके कि कोई कोई घूम रहा होगा ऐसा करके। पहले नहीं होता था, लेकिन जब से Iswaran ने ऐसे बता दिया है उसे कि यहाँ पर ऐसा ऐसा है, कभी कभी देखता है, तब से उसके मन में एक होता है, वो कल्पना करने लगता है ऐसा करके। But he could only see a sea of darkness, लेकिन उसे क्या नज़र आता, ओनली सी, ठीक है, दोनों का स्पेलिंग में देखिएगा डिफरेंस होगा, एस डबल ई और एस ई ए। ये सी पहला वाला जो सी है एस डबल ई, इसका मतलब हुआ देखना, ओनली सी, वो केवल देखता है, क्या देखता है, ए सी ऑफ डार्कनेस। यहाँ पर ये सी का कहने का मतलब हुआ समुद्र, यानी अंधेरे का समुद्र, कहने का मतलब चारों ओर पूरा अंधेरा ही अंधेरा, ऐसा करके वो देखता, ठीक है। और with the twinkling lights of the factory miles away, और दूर ही जो है उसे फैक्ट्री की जो लाइट्स वगैरह रहती हैं, देखा होगा आपने चिमनी वगैरह में या ऐसे भी टावर वगैरह में ऊपर बड़ी बड़ी लाइट्स वगैरह रहते हैं, तो इन सब चीज़ों को वो मतलब देखता, ठीक है। मैंने मीलों दूर फैक्ट्री की टिमटिमाती जो बत्तियां थीं, लाइट थी, के साथ अंधेरे का समुद्र ही मैंने उसे दिखाई देता था, ठीक है, अंधेरे का समुद्र। He had always liked to admire, हमें एडमायर मीन्स होता है प्रशंसा करना, वो हमेशा प्रशंसा किया करता था। किस चीज़ की प्रशंसा किया करता था?
Milk white landscape on full moon night, ठीक है, वह चांदनी रातों में मिल्क वाइट बोल रहा है, मतलब दूधिया प्राकृतिक दृश्य जो था दिखाई देता था। आपने देखा होगा जब पूरा चाँद रहता है, फुल मून रहता है, तो उस समय मतलब आकाश एकदम पूरा वाइटिश टाइप से पूरा एकदम तारा बिछा हुआ रहता है पूरे आसमान में। तो ये मैंने उसे देखना बड़ा पसंद था, ठीक है, वो हमेशा ऐसा अपना खिड़की से देखा करता था। But after hearing Iswaran story, लेकिन जब से उसने ईश्वर Iswaran की कहानी सुनी, ऑन द फीमेल घोस्ट, यानी फीमेल महिला भूत से रिलेटेड, घोस्ट से related, he avoided looking out of his window, अपना खिड़की से बाहर झांकना ही बंद कर दिया बोलता है, ठीक है, क्योंकि एक होता है ना मन के दिमाग के किसी कोने में वो बात उसका घूम घूम कर आता है। All together when the moon was full, खासकर कब, जब मून जो है फुल होता है यानी पूरा चाँद होता है, खासकर उस समय तो एकदम ही नहीं देखता है। One night Mahendra was woken up from his sleep, एक रात क्या होता है, महेंद्रा जो है वो अपनी नींद से जाग जाता है, ठीक है, woken up, woken up means जाग जाना, ठीक है, अपनी नींद से जाग जाता है। कैसे जाग जाता है? By a low moan close to his window, close to his window यानी उसके खिड़की के सामने, उसकी खिड़की के सामने वो एक लो मोन सुनता है, ठीक है। लो मोन कहने का मतलब सुबकने की आवाज़, ठीक है, माने रोने की आवाज़ टाइप का, कोई <laughs> ऐसे ऐसे करके रोता है ना, तो इस तरह से रोने की आवाज़, हल्की हल्की रोने की आवाज़ आ, मतलब उसके खिड़की के सामने से आ रही थी, तो ये सुनकर वो जाग जाता है। At first he put it down to a cat prowling around for mice. शुरू में तो उसने सोचा कि ये कोई बिल्ली है, कैट है, ठीक है, कैट भी बिल्ली भी देखो खर खर ऐसे करके ऐसे करके कुछ कुछ आवाज़ निकालता है कि वो क्या कर रही है, प्राउलिंग अराउंड फॉर माइस, माने किसी चूहा हुआ को दौड़ा रही होगी, उसका पीछा कर रही होगी इस तरह से, या फिर दो बिल्लियाँ आपस में झगड़ा लड़ रही होगी, कुछ ऐसा उसने सोचा, ठीक है। लेकिन क्या होता है, but the sound was too guttural for a cat, लेकिन वो साउंड जो था वो टू गटरल बोलता है, ठीक है, मतलब कि वो माने बिल्ली के जो आवाज़ होता है उसमें एक जो साउंड होती है उससे वो तेज़ था बोलता है, टू गटरल, ठीक है, उससे तेज़ थी, उसने तीक उससे तीक्ष्ण थी, उससे भारी आवाज़ थी, ठीक है, मतलब बिल्ली का जैसा नहीं लग रहा था, ठीक है, शुरू में तो धीरे धीरे सुन रहा था लेकिन बिल्ली का जैसा नहीं लग रहा था बोल रहा था, ठीक है। He resisted to Curiosity to look out the to look out lest he should behold a sight which would stop his heart. और उसे देखने का मन कर रहा है, ठीक है, उसके उसमें क्यूरियोसिटी हो रही है, उत्सुकता, जानने की इच्छा कि आखिर ये आवाज़ कैसी है, इतनी डरावनी जो ये आवाज़ आ रही है ये कहाँ से आ रही है, किसकी है, बिल्ली की तो नहीं लग रही है ऐसा करके, लेकिन जानने की इच्छा हो रही है, लेकिन ही रेजिस्टेड, वो अपने आप को रोक रहा है। किस लिए रोक रहा है? टू लुक आउट, बाहर देखने से, lest he should behold a sight, कि कहीं साइट मतलब दृश्य, कहीं कोई वो ऐसा दृश्य न देख ले वो which would stop his heart, जो कि उसके हृदय की गति को ही रोक दे, यानी उसके हार्ट अटैक आ जाए। होता है ना कई बार ऐसा होता है, कुछ डरावना अचानक से देख लिया और एकदम धक से किया और हार्ट बीट मतलब बंद हो गया और वहीं आदमी डेड, वहीं पर वो धराशायी हो जाता है, मर जाता है। तो ऐसा सोच के मतलब वो अपने आप को रोक रहा है, ठीक है, कि कहीं कुछ माने उल्टा पुल्टा, क्योंकि दिमाग में क्या चल रहा है, दिमाग में वही महिला भूत वाला बात चल रहा है, तो कुछ वैसा ही कुछ अचानक से कुछ दिख ना जाए टाइप के, ठीक है। ऐसे पहले से आप देख रहे हो, पहले से जान रहे हो, तो वो ऑटोमेटिक क्या होता है, माइंड और आंखें जो है एडजस्ट कर लेती हैं, लेकिन अचानक से हमारे सामने कुछ वैसा विजिबल हो जाएगा तो जाहिर सी बात है कितना भी माने बाहुबली आ जाए, कुछ भी आ जाए, वो माने एक बार तो डरेगा ही डरेगा, वैसा करके। <coughs> But the wailing become louder and less feline, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है, ये जो वेलिंग बिकम लाउडर, ये जो रोने की, कराहने की, गुर्राने की आवाज़ आ रही है, ये लाउडर होती जा रही है और तेज होती जा रही है। And less feline, less feline यानी और कम बिल्ली जैसा लग रहा है, ठीक है। पहले तो थोड़ा थोड़ा लग रहा था कि कहीं बिल्ली ही तो नहीं है, लेकिन जितना वो आवाज़ तेज हो रही है उतना लग रहा है कि नहीं बिल्ली का आवाज़ नहीं है, उस टाइप से। And he could not resist the temptation any more, अब जो है वो अपना टेम्पटेशन को नहीं मतलब रोक पा रहा है, ठीक है, वह अपने उत्सुकता को और नहीं रोक सका। क्या कर रहा है, lowering himself to the level of the window sill, खिड़की का जो छज्जा वगैरह होता है, ठीक है, तख्ता वगैरह, वहाँ तक वो थोड़ा मैंने झुक कर, एक होता है ना जैसे, क्योंकि उसके मन में तो डर है, अचानक से पूरा खिड़की के सामने पूरा फुल बॉडी से थोड़ी देखने लगेगा, तो थोड़ा सा मैंने झुका हुआ अपना बॉडी को वो झुका लिया, थोड़ा सा छुप के देखने टाइप का देख रहा है। क्या देख रहा है, he looked out at the white sheet of moonlight outside, बाहर वो क्या देखता है, चांदनी की सफ़ेद चादर को देखता है, ठीक है, white sheet of moonlight outside, there not too far away, और वहीं मतलब ज़्यादा दूर नहीं, नॉट टू फार, फार माने होता है दूर, तो ज़्यादा दूर नहीं, नॉट बोल रहा है, ज़्यादा दूर नहीं, was a dark cloudy form clutching a bundle. वहाँ पर कुछ अंधेरी सी वो आकृति उसे देखने को मिलती है जो कि एक क्लचिंग ए बंडल कहने का मतलब एक गठरी की तरह मतलब जैसे पकड़े हुए है या बैठे हुए है, ठीक है, मतलब सिकुड़ के आप बोल सकते हैं कि कोई उस प्रकार से बैठा हुआ है एकदम सिकुड़ के वैसा करके वो कुछ देखने पाता है, जैसे कि कोई ढेर हो, कोई बंडल रखा हुआ हो, उस टाइप का एकदम जमा हुआ हो एक ही जगह, वैसा वो देखने पाता है। Mahendra broke into a cold sweat, और ये दृश्य देखकर महेंद्रा को एकदम ठंडा पसीना आ गया, कोल्ड स्वेट। वही मैंने बताया था शुरू में ही हम लोग चर्चा किए थे, उसे एकदम ठंडा पसीना आ जाता है, ठीक है। हम लोग देखेंगे, हम लोग फर्स्ट पेज में हम लोग जो इंट्रोडक्शन में देखे थे, ये देखिए यहाँ पर ये वाला जो है, one night Mahendra woke up from his sleep and saw a dark cloudy form, ठीक है, अंधेरा कुछ आकृति वैसा देखता है काली काली। He broke out into a cold sweat, ठीक है, वो एकदम ठंडा पसीना से एकदम भीग जाता है डर के मारे, ठीक है। वाज इट ए घोस्ट, क्या वो भूत था, आत्मा थी, प्रेत था, यही तो हमें पता करना था, ठीक है। तो क्या था वही अब यहाँ पर हम लोग पहुँचते हैं आगे। तो वो कोल्ड स्वेट में हो जाता है and fell back on the pillow, और उसकी हिम्मत नहीं हुई, सांस नहीं हुई, साहस नहीं हुआ, और वापस वो अपने तकिए पर जाकर यानी बिस्तर पर जाकर धड़ाम से पेंटिंग लेट गया, गिर गया। उसकी हिम्मत नहीं हुई बाहर और झांकने की या बाहर निकलने की। As he gradually recovered from the ghastly experience he began to reason with himself, और फिर वो क्या करता है, वह अपना जो उसका गैस्टली एक्सपीरियंस था, ठीक है, गैस्टली एक्सपीरियंस माने भूताहा अनुभव, ये जो भूताहा अनुभव था वो उससे धीरे धीरे माने बाहर निकलने लगा, ठीक है। Gradually recovered from the ghastly experience होता है ना, कुछ क्षण होता है धीरे धीरे वो माने सोच रहा है और अपने सोचते सोचते क्या करता है, he began to reason with himself. अब रीजन विथ हिमसेल्फ यानी अपने आप से ही बातें कर रहा है, अपने आप से ही तर्क कर रहा है कि वो क्या था, क्या चीज़ हो सकता है, कोई लकड़ी का बंडल था, कोई भूत था, या फिर वही महिला भूत थी जो Iswaran बता रहा था कि कोई बिल्ली थी, कोई जानवर था, मतलब इस प्रकार से कुछ ना कुछ उसके मन में जो भी आ रहा है उस समय। देखिए आदमी का इमेजिनेशन क्या है, उसको आदमी रोक नहीं सकता है, ठीक है। तो जो भी उसके मन में एकदम वो तर्क कर रहा है। एंड फाइनली कंक्लूडेड दैट, और फाइनली अंततः उसने ये निष्कर्ष निकाला, क्या निष्कर्ष निकाला, began to reason with himself and finally concluded that it must have been some sort of auto suggestion, कि ये जो है स्वतः कोई मतलब अनुभव होगा। ऑटो सजेशन कहने का मतलब खुद का एक, मतलब आप इसे इमेजिनेशन का नाम दे सकते हैं, यानी कल्प उसकी कल्पना बोल सकते हैं, उसके दिमाग की उपज बोल सकते हैं। एक होता है ना जैसे आदमी डरा हुआ रहता है और दिन भर जो सोचता है या जो उसके साथ घटित होता है तो उसी प्रकार की बातें उसके दिमाग में ज़्यादातर आती हैं। Some trick that his subconscious had played on him, और ऐसा माने उसे महसूस हो रहा है कि सम ट्रिक मतलब कुछ ऐसा हो रहा है जो कि उसके subconscious had played on him, उसका जो अचेतन मन है, ठीक है, कॉन्शियस, कॉन्शियस मीन्स होता है चेतना, ठीक है, मतलब जागृत अवस्था में, सचेत अवस्था में, और सबकॉन्शियस मीन्स अचेतन मन जिसको बोलते हैं, जो हम लोग सोए हुए रहते हैं तो उस समय हम लोग का मन जो है अचेतन होता है, हम लोग देखिएगा उसी अचेतन मन से स्वप्न वगैरह भी देखते हैं। तो वैसा ही ये भी सोच रहा है कि वो आ, उसका अचेतन मन के द्वारा चला गया कोई आ, चाल होगा, वो उसको डरा रहा होगा, ऐसा करके वो सोचता है। By the time he had got up in the morning, और इस प्रकार से सुबह सोकर उठता है, हैड ए बाथ, नहाया, and come out to have his breakfast, और नाश्ता वगैरह के लिए बाहर आ, मतलब निकलता है। The horror of the previous previous night, horror means होता है डर, प्रीवियस नाइट यानी पहले रात यानी बीती हुई रात, पिछली रात का जो डर था, had faded from his memory, वो उसके दिमाग से उतर चुका था, क्योंकि उसने कुछ देखा नहीं। एक होता है अपने देख लिया या टच किया, उसे तो मतलब ऐसा महसूस हो रहा था, और उसने फाइनली ये निष्कर्ष भी निकाल लिया था कि वो कुछ नहीं था, वो जो काली छाया उसने देखी थी वो उसके दिमाग की उपज थी, ऐसा करके, ठीक है। तो इसीलिए वो मतलब सुबह नहाया धोया, नाश्ता वगैरह किया और मतलब सब लगभग भूल गया था, उसके दिमाग से उतर चुका था वो सारे बात। दिन में ऐसे भी आदमी वो सब चीज़ को उतना याद नहीं करता है। Iswaran greeted him at the door, तो वहीं दरवाजे पर जैसे वो निकल रहा था, दरवाजे पर ईश्वरन उसे मिला with his lunch packet and his bag, उसके लंच पैकेट के साथ, ठीक है, नाश्ता के लिए बाहर निकल रहा था, वो लेकर आया था लंच पैकेट वगैरह, बैग वगैरह भी लाया था। Just as Mahendra was stepping out, ठीक है, ईश्वरन ग्रिन्ड एंड सेड, तो जैसे ही वो बाहर मतलब कदम रखने वाला था, बाहर आ, मतलब निकलने ही वाला था, ईश्वर बोलते वो मतलब दांत दिखाते हुए बोल रहा है, grinned and said, grinned means होता है दांत दिखाना ही करके, ठीक है, तो अपने दांत दिखा रहा है और दांत दिखाते हुए हँसते हुए बोल रहा है, sir remember the other day when I was telling you about the female ghost, sir आपको वो दिन याद है, रिमेंबर, ठीक है, आपको रिमेंबर मीन्स याद करना, आपको वो दिन है, दिन याद है, when I was telling you, जब मैंने आपको बतलाया था, ठीक है, अबाउट द फीमेल घोस्ट, उस भूत महिला के बारे में, उस प्रेत महिला के बारे में बताया था, ठीक है, विद अ फोइटस, जो कि भ्रूण लिए रहती है अपने बाहों में, अपने हाथों में, ऐसा करके, वो कहानी याद है, हम कहानी नहीं मतलब वो किस्सा मैंने बताया था आपको, याद है ऐसा करके। You were so angry, और मैंने जैसे ही बताया था पूरा एकदम गुस्सा हो गए थे with me for imagining things, कि हम मैं जो हूँ कल्पना करता हूँ, पागल जैसी बातें करता हूँ, ठीक है, ऐसा करके, इमेजिनिंग मैंने कल्पना करना, तो मैं कल्पना करता हूँ, ऐसा करके आपने मुझे डांटा था, याद है ऐसा करके, हैं? Well you saw your her yourself last night. तो ठीक है, आपको ऐसा लग रहा था ना कि हम झूठ बोल रहे हैं, पागल जैसा बात कर रहे हैं, कल रात को आपने देख लिया ना अपने आप ऐसा करके उस महिला भूत को, ऐसा करके, ठीक है। यहाँ जो हर वर्ड आया है उसी हर यानी वो स्त्री के लिए आया है, उसी महिला भूत के लिए आया। योर सेल्फ यानी अपने आप, लास्ट नाइट यानी पिछली रात को आप खुद से देख लिए ना, हमको बड़ा पागल बोल रहे थे ऐसा करके, ठीक है। आपको उस स्त्री भूत के बारे में बताए थे, बोलता है जो भ्रूण हाथ में लिए रहती है, तब आप कितना नाराज हुए थे, बोल रहा है। मैं यह सब कल्पना करता रहता हूँ, पागल हूँ, पेट का इलाज कराओ, दिमाग का इलाज कराओ, बोल रही है। खैर कल रात आपने स्वयं देख लिया होगा, बोलता है, ठीक है, ऐसा करके वो बोलता है, सुनाता अपना में भड़ास निकलता है, पता नहीं रियलिटी क्या थी, कौन सही था कौन गलत था। आई केम रनिंग, बोलता है मैं दौड़ कर आया था, बोल रहा है, रात में, रात का ही किस्सा बता रहा है, मैं भी दौड़ कर आया था। आई केम रनिंग हियरिंग, ऐसा सुनकर, द साउंड ऑफ मोर्निंग, ऐसा रोने का आवाज़ आ रहा था पूरा ज़ोर ज़ोर से, that was coming from your room, जो कि आपके कमरे से ही आ रही थी, ऐसा रोने की जो आवाज़ सुन, तो उसे सुनकर मैं दौड़ कर आया था रात में, आपने खुद देख लिया ना, हमको बोल रहे थे बड़ा पागल है ऐसा करके। A chill went down Mahendra spine, और ऐसा सुनकर महेंद्रा का स्पाइन, स्पाइन माने होता है रीढ़ का हड्डी, ऐसा सुनकर एकदम महेंद्र का रीढ़ का हड्डी एकदम सुन हो गया, मतलब, मतलब क्या बोलते हैं उसको, पत्थर बन जाना जिसको बोलते हैं, कोई मूवमेंट नहीं, एकदम बाप रे, मतलब क्या उसने रात में देखा, वो भूत था, वो महिला भूत तो थी, ऐसा करके एकदम पूरा वही ठंडा पसीना टाइप का एकदम पूरा शरीर एकदम सुन्न हो गया। He did not wait for Iswaran to complete his sentence, और उसके बाद आगे वो मतलब रुका नहीं, Iswaran को सेंटेंस कंप्लीट करने भी नहीं दिया, मतलब Iswaran बोल ही रहा था और उसको सेंटेंस पूरा कर, वाक्य पूरा करने भी नहीं दिया, ठीक है, complete his sentence. He hurried away to, he hurried away to his office, और एकदम तेजी तेजी से एकदम तुरंत एकदम जल्दी जल्दी में अपना ऑफिस पहुंचा। And handed in his papers, अपना जो भी पेपर वो सुपरवाइजर का काम करता था ना, बहुत सारे कागज़ पत्तर वगैरह थे उसके पास, तो उन सबको हैंडेड ओवर यानी, अ, सौंप देता है कि ये लीजिए ऐसा करके। रिजॉल्विंग टू लीव, मतलब जो भी काम था बकाया था, इतने जो जो काम मिला था, ये ये कागज़ हुआ, ये ये रिपोर्ट हुआ, इतना मैंने काम किया, इतना पैसा हुआ, मतलब जो भी हुआ अपना सारा कुछ क्लियर किया। टू क्यों किया ऐसा करके, अभी काम ख़त्म उसका नहीं हुआ था उस साइट पर, ठीक है, उस साइट पर उसका काम ख़त्म नहीं हुआ था, फिर भी वो हैंडेड इन हिज पेपर्स, वो जो है अपना सारा पेपर वगैरह सौंप रहा था काम से रिलेटेड। क्यों? To leave the haunted place the very next day, की एक उस हॉन्टेड प्लेस, हॉन्टेड माने भूताहा जगह, उस डरावना जगह को वो एकदम वेरी नेक्स्ट डे एकदम कल ही छोड़ देगा, ठीक है, उस भूतिया स्थान को एकदम अगला ही दिन वो एकदम छोड़ देगा, वहाँ अब और एकदम नहीं रहेगा ऐसा करके। तो आपने देखा किस प्रकार से Iswaran की कहानी का महेंद्र पर कितना विश्वास, आ, किया वो और कितना असर पड़ा, आप देखे होंगे। <clears throat> कि खासकर मैंने ये कहानी जो है डरावनी इसलिए भी लगी, ठीक है, बिकॉज़ द जो एक्सप्रेशन था, ठीक है, Iswaran ने कहानी कहते समय जो एक्सप्रेशन दिए, जो अपने हाव भाव, अपनी आंखें, अपना चेहरा बनाता था, अपने हाथ पांव जो मूवमेंट करता था, कभी कभी ज़मीन से उछल जाता था, इस प्रकार के मूवमेंट से ही मतलब आदमी को लग रहा बाप रे बाप एकदम रियली में जैसे अभी आंख से देख के आया हो टाइप का सुनाता था, उसी टाइप का वो बतलाता था। तो उसी के एक्सपीरियंस से मतलब महेंद्र जो भूत प्रेत पर विश्वास नहीं करता था, सुपरवाइज़र था, ठीक है, और अच्छा खासा समझदार इंसान था, सुलझा हुआ इंसान था, वो शख्स जो है उतना डर गया। अब मे भी वो रियलिटी क्या थी वो तो भाई हमें नहीं पता, क्योंकि ये हमारे लेखक महोदय आर के लक्ष्मण ने यहीं पर कहानी को स्टॉप कर दिया है, पूरा क्लियर नहीं हुआ, या हो सके Iswaran जो है महेंद्र नहीं डर रहा था इसलिए उसे साबित करने के लिए हो सके अंधेरा वहाँ छाया बन के खुद ही बैठा हुआ हो उस जगह, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो साइड से कहीं गुर्रा रहा हो और उस जगह पर कुछ लकड़ी का गट्ठर या कुछ झाड़ी उड़ी वहाँ रख दिया गया हो, ऐसा करके। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि रियली में वो महिला भूत थी, उस महिला की आत्मा थी रियली में, जो जिसके बारे में Iswaran ने बताया था। वाट एवर इट मे बी, खैर जो भी हो, मानने से भूत नहीं तो कुछ भी नहीं, ठीक है। ये आप आपके साथ भी ऐसा होगा, आप हृदय से मजबूत बने रहिएगा। बोलते हैं मानो तो पत्थर नहीं तो भगवान, वही आ, मतलब जैसा आप उसको फीलिंग्स करोगे। मंदिर में वही पत्थर को हम लोग देखिएगा सिंदूर लगाते हैं, टीका लगाते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं, लेकिन वही पत्थर जब बाहर में आ जाता है तो उसे लात मारते हैं, ठीक है। तो मानने के ऊपर है, आप उसे जैसा मानते हो। और जहाँ तक यदि साइंस की बात करोगे तो साइंस को मानने वाले तो भाई वैसे स्पिरिट जैसी चीज़ों को, घोस्ट जैसी चीज़ों को नहीं ही मानते हैं। लेकिन आप यदि ओझा गुनी झाड़ फूंक वाले में जाओगे या पौराणिक कथाओं में जाओगे तो कुछ ना कुछ ऐसे आपको आभास मिलेंगे। लेकिन इतना तो श्योर है कि कुछ ना कुछ अलौकिक शक्तियाँ, ठीक है, सुपरनेचुरल पावर्स इस पृथ्वी पर है, जिसको साइंस भी जिसका रहस्य सुलझा नहीं पाया है, और आपको इस चीज़ को मानना पड़ेगा। तो इस प्रकार से हमने आ, ये देखा Iswaran the Storyteller किस प्रकार से फर्स्ट पार्ट में जो था <clears throat> आपका इंट्रोडक्शन को हमने देखा था फर्स्ट पार्ट में, ठीक है। इसके इससे रिलेटेड जो भी आ, आ, ये था Iswaran के बारे में हुआ, या फिर आपका इसके बारे में, महेंद्र के बारे में ऐसा देखा था। फिर सेकेंड पार्ट में हमने जो है वो देखा था आपका एलिफेंट से रिलेटेड, ठीक है, एलिफेंट से रिलेटेड जो कहानी थी वो देखी थी। और थर्ड पार्ट में हमने देखा कि किस प्रकार से घोस्ट की कहानी के थ्रू वो बतलाता है, ठीक है। और इस प्रकार से ये लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन यहीं पर कंप्लीट होता है Iswaran the storyteller chapter number 3। I hope आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और यदि कुछ आप लोगों को डाउट रह गया होगा तो प्लीज़ आप लोग कमेंट कर सकते हैं। So learners, for the next class please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like, share, subscribe our channel and press the bell icon to get all the notifications. Thank you.